Hello friends, welcome back to our YouTube channel Ritik technical support. आप सभी का स्वागत है हमारी इस यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Motorola G84 में SIM not showing and SIM not working. तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको इस वीडियो के द्वारा जानेंगे कि इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहे। तो दोस्तों चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन कॉल पर सेट कर ले। तो दोस्तों सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर नेटवर्क एंड इंटरनेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर चेक कर लीजिएगा कि आपका जो फ़ोन है एरोप्लेन मोड में तो नहीं है, इस वाले मोड में। दोस्तों इस वाले मोड में रहने के बाद जो है डाटा डाटा वगैरह जो है चलता नहीं है और आपका जो सिम है वो काम नहीं करता है। तो दोस्तों इसे अगर ये अगर इनेबल होगा तो इसे डिसेबल कर दीजिएगा। और आपको यहाँ पर जाना है मोबाइल नेटवर्क्स में। मोबाइल नेटवर्क में जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो दोनों सिम जो मेरे मोबाइल की लगी हुई है अभी इनएक्टिव दिखा रही है, तो इसे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर यूज़ सिम का जो ऑप्शन है इसे मैं इनेबल कर देता हूँ। इनेबल करने के बाद आप देख सकते हैं ये सिम तो इनेबल हो गया दोस्तों, पर इसका जो डाटा है वो नहीं चल पाएगा अभी। आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो मैं एक बार बैक ले लेता हूँ। बैक लेने के बाद इस वाले सिम को भी इनेबल कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी जो दोनों सिम है वो इनेबल हो चुकी है। आपको लाइव दिखा रहा हूँ दोस्तों। और उसी के जस्ट नीचे आप देखेंगे सिम परफॉर्मेंस, इसे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर चेक कर लीजिए कि सिम स्लॉट वन और सिम स्लॉट टू दिया हुआ है, ये डिसेबल तो नहीं है आपके पास। अगर ये डिसेबल होगा कुछ इस तरीके से तो आपको इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद दोस्तों आपको इनेबल करने के बाद यहाँ पर जो लास्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है प्रीफेयर्ड सिम फॉर डाटा, तो दोस्तों अगर ये आपका डिसेबल होगा इस वाला ऑप्शन तो आपको इनेबल कर लेना है। तो दोस्तों यह करके आप अपने जो सिम का जो है नेटवर्क जो है पूरी तरीके से ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।